Maa Ki Baatein, स्वामी ऋतानन्द से वार्तालाप। बाद में जब माँ कोयलपाड़ा में आकर कुछ दिन रुकी थी तो एक दिन मठाध्यक्ष ने उनसे कहा, माँ, लड़के लोग यहाँ रहना नहीं चाहते हैं। आप उन लोगों से कह दीजिए कि वे अन्य किसी स्थान में नहीं रह पाएंगे और वे यहीं रहकर अपना सब कामकाज करें। आप यदि ऐसा कह दें तो वे लोग फिर और कहीं नहीं जाएंगे। यह बात सुनते ही माँ क्रुद्ध होकर बोली, तुम मुझसे क्या कहलाना चाहते हो? तुम समझते हो मैं कह दूंगी कि वे लोग कहीं ना रह पाएं। वे लोग मेरे बेटे हैं, ठाकुर के पास आए हैं। वे लोग जहाँ जाएंगे ठाकुर उनकी देखभाल करेंगे, और तुम मेरे मुंह से कहलाना चाहते हो कि वे कहीं स्थान न पाएं। यह बात मैं कैसे कह सकूंगी? माँ तब खूब ऊंचे स्वर में बोल रही थी। सभी भय से घबरा उठे। मठाध्यक्ष तब माँ के चरणों में गिरकर रोते हुए बोले, माँ रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए। माँ उसी समय एकदम शांत हो गई। एक दिन पूर्व बंग के कोई भक्त दीक्षा के लिए माँ के पास पहुंचे। माँ तब कोयलपाड़ा में थी। माँ के पास यहाँ समाचार भेजने पर उन्होंने कहा, नहीं, दीक्षा नहीं होगी। भक्त यह सुनकर हताश हो गए। दूसरे दिन वे किसी से कुछ न कहकर माँ के कमरे के सामने बैठकर रोने लगे। माँ को यह पता चलने पर उन्होंने कहा, वहाँ क्यों इस प्रकार रो रहा है? उसे चले जाने को कहो। मैं उससे माँ का आदेश कहने लगा, पर उसकी दयनीय अवस्था देखकर कह नहीं पाया। इस बीच देखता हूँ कि माँ स्वयं ही अपने कमरे के सामने का दरवाज़ा थोड़ा खोलकर भक्त को देख रही हैं। मेरे भीतर प्रवेश करते ही माँ ने मुझसे कहा, उससे कह दो कल उसकी दीक्षा होगी। यह सुनकर वह भक्त और भी जोरों से रोने लगा। दूसरे दिन उसकी दीक्षा हो गई। कोयलपाड़ा में कृष्ण प्रसन्न नाम का एक शिक्षित भक्त कुछ दिनों तक था। माँ ने एक दिन हम लोगों से कहा, देखो, विदेशों से बहुत से साहब आदि सब भक्त आएंगे। तुम लोग कृष्ण प्रसन्न के पास अंग्रेजी लिखना पढ़ना सीख लो। माँ के कथनानुसार हम लोगों ने लिखना पढ़ना आरंभ कर दिया था, किंतु कुछ दिनों बाद कृष्ण प्रसन्न के चले जाने पर वह सब बंद हो गया। किसी स्त्री भक्त के पास माँ के चरण चिन्ह थे। एक दिन वह चोरी चला गया। उसे लेकर स्त्रियों के बीच बवाल मच गया। माँ तब कोयलपाड़ा में थी। यह सुनकर वे हंसते हुए बोली, अरे उसे लेकर तुम लोगों के बीच इतना झगड़ा क्यों? मैं तो हूँ, जितने पद चिन्ह चाहो ले लो।
बाद में कुछ कपड़े और आलता लेकर उन्होंने बहुत से पद चिन्ह बना दिए। इसके साथ ही झगड़ा भी समाप्त हो गया। एक दिन माँ ने प्रसन्न मामा के घर बातचीत के दौरान कहा, देखो, राधु जन्म के पहले सर्वदा छाया के रूप में मेरे सामने घूमती रहती थी। उसकी ओर दिखाते हुए ठाकुर ने कहा, इसका आश्रय लेकर रहना। उसी राधु को लेकर मैं कितनी आसक्ति में डूबी हूँ, देखो ना। गौरदासी किस प्रकार अपनी लड़कियों को तैयार कर रही है और मैंने एक बंदरिया को तैयार किया है। एक दिन जयराम बाटी में कोई एक साधु कागज़, कलम तथा दावात लेकर माँ के पास पहुँचे और बोले, माँ, दूध की मात्रा बहुत कम हो गई है। एक गाय से जो दूध होता है वह पूरा नहीं पड़ता, इसलिए सोचता हूँ कि एक गाय और खरीद लूँ। यदि आप अनुमति दें तो एक व्यक्ति को रुपए के लिए लिख दूँ। माँ ने कहा, लिख दो, तुमने मुझे रुपया निकालने का यंत्र समझ लिया है। तुम सोचते हो कि बस लिखने से ही रुपया आ जाएगा, है ना? उनके जाने के बाद माँ हंसते हुए बोली, देखो उसकी कैसी कामना है। एक बार मैंने बाबूराम को मिश्री का शरबत पीने को दिया था। बाबूराम को तब पेट की बीमारी थी। ठाकुर ने वहां देख लिया। एक दिन उन्होंने मुझसे कहा, तुमने बाबूराम को क्या पीने को दिया था? मैंने कहा, मिश्री का शरबत। वहां सुनकर ठाकुर ने कहा, इन लोगों को साधु होना है, यह सब क्या आदत डाल रही हो। एक दिन मैंने माँ से पूछा, मैं किस प्रकार साधन भजन करूं? माँ ने कहा, ठाकुर को पुकारने से ही सब होगा। यह मेरे मन के अनुरूप न होने पर मैंने पुनः माँ से पूछा। तब माँ नाराज होकर उच्च स्वर में बोली, मैं और कुछ नहीं जानती, ठाकुर के पास जो चाहोगे वही पाओगे। कोई एक भक्त माँ के पास दीक्षा लेने गए तो माँ ने उनसे पूछा, तुम्हारे वंश का मंत्र क्या है? भक्त ने कहा, वह तो मुझे नहीं मालूम। तब माँ थोड़ी देर चुप रहकर बोल उठी, तुम्हारे वंश का मंत्र यह है। और उन्होंने उस भक्त को दीक्षा प्रदान की। कोयलपाड़ा में एक दिन एक पागल आकर घर के सामने उत्पात मचा रहा था। माँ ने उसका पागलपन देखकर कहा, देखो ना, यहाँ सब पागलों का ही मेला है। हम लोग आए हैं इसलिए सब पागल आ रहे हैं। देखो, राधु पागल, उसकी माँ पागल, इन सबके साथ मेरा निवास है। यह कहकर वे थोड़ी देर चुप रही। फिर बोली, घर में आएगी दंडी, सुनेंगे बहुत चंडी, आएंगे बहु दंडी, योगी जटाधारी।